मैं हूं नीरज, आप हैं shiksha sudhar के साथ और आज वीडियो की शुरुआत इन पंक्तियों से करेंगे कि कौन कहता है खुदा दिखाई नहीं देता। अजी एक वो ही दिखता है जब इस रंग बदलती मतलबी दुनिया में कोई दूसरा दिखाई नहीं देता। और आज ये पंक्तियां कक्षा एक से पाँच में बीएड के आधार पर आवेदन किए हुए अभ्यर्थियों के लिए सटीक बैठ रहा है, क्योंकि आप देख रहे हैं आपके स्क्रीन पर केवी ने प्राथमिक शिक्षक बहाली से बीएड वाले को किया बाहर। ऐसे में क्या बीएड अभ्यर्थियों को बिहार में भी लगेगा झटका? कक्षा एक से पाँच bpsc TRE बीएड अभ्यर्थियों को अब भगवान का भरोसा। और बीएड डीएलएड के नौटंकियों के बीच आम अभ्यर्थी जिन्होंने बीएड करके कक्षा एक से पाँच में आवेदन किया है, वो कह रहे हैं कि दवा भी काम ना आए, कोई दुआ ना लगे, दुश्मन को भी बीएड करके कक्षा एक से पाँच में शिक्षक बनने की हवा न लगे। कक्षा एक से पाँच bpsc TRE कैसे आएगा result, इस पर बड़ी खबर हम आपको देंगे। साथ में एक लाख शिक्षकों की आएगी वैकेंसी, ये बड़ी खबर अखबार के हवाले से भी आई। bpsc TRE टू जल्द तैयारी में जुट जाए अभ्यर्थी। bpsc TRE कक्षा एक से पाँच के अभ्यर्थियों के लिए बड़ी खबर, पहले आएगा result, इसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। आपको हम बता दें कि वर्तमान में कक्षा नौ, दस, ग्यारह, बारह माध्यमिक, उच्च माध्यमिक पहले dv, इसके बाद result की बात पर एक से पाँच के लिए बड़ी खबर हम आपको दे दें कि bpsc TRE अंक प्रतिशत के आधार पर मेधा सूची बनाने के बाद जो अभ्यर्थी मेधा सूची में आ पाएंगे उनको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया जाएगा। सूत्रों के हवाले से ये बड़ी खबर आ रही है। इस बीच में अभी अभी अतुल प्रसाद जी का एक बड़ा ट्वीट आया, आपके स्क्रीन पर आप देख सकते हैं कि नौ से बारह तक माध्यमिक उच्च माध्यमिक की कक्षाओं के लिए जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन bpsc TRE के माध्यम से हो रहा है, चौदह नौ दो हज़ार तेईस के बाद आगे और कोई मौका नहीं दिया जाएगा। अगर आपने अभी तक dv नहीं करवाया है तो चौदह नौ दो हज़ार तेईस तक dv जरूर करवा लें। माध्यमिक उच्च माध्यमिक के संबंध में सबसे बड़ी खबर यह कि पचहत्तर प्रतिशत सीट पर कोई कटअप नहीं। अगर रिक्ति के अनुपात में शिक्षक नहीं मिलते हैं तो कटअप को शिथिल किया जाना है। इस बीच अखबार के माध्यम से बीएड अभ्यर्थियों के लिए राहत भरी खबर क्या है वो आप देख सकते हैं। लिखा है कि कक्षा छह से आठ में लगभग बावन हजार वैकेंसी आएगी। पंद्रह अक्टूबर तक आवेदन प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। तात्पर्य यह है कि कक्षा छह से आठ के अभ्यर्थी अब bpsc TRE के लिए तैयार रहे। नौ, दस, ग्यारह, बारह रिक्त रह गए पदों पर नए पद जोड़कर उच्च माध्यमिक की वैकेंसी पर भी अखबार ने कहा है कि वैकेंसी आएगी नौ, दस, ग्यारह, बारह के लिए भी। ऐसे में कक्षा एक से पाँच तक के लिए नहीं आएगी वैकेंसी। ये बड़ी खबर हम आपको दे दें कि कक्षा एक से पाँच में वैकेंसी अब नहीं, जो भी है इसी चरण में कक्षा एक से पाँच की वैकेंसी को पूर्ण करना है। आगे न्यूनतम अंक में छूट देने पर चल रहा है विचार। पचहत्तर प्रतिशत रिजर्वेशन देने के लिए न्यूनतम अंक को कम किया जा सकता है। आप देख सकते हैं, ये भी बड़ी खबर है। हाई स्कूल शिक्षकों का परिणाम पच्चीस तक आएगा। shiksha sudhar ने आपको पहले ही कहा था कि माध्यमिक उच्च माध्यमिक का परिणाम पच्चीस तक आएगा और अखबार ने भी इसकी पुष्टि की है। ऐसे में आज के अखबार में जो कागजी रसगुल्ले छपे हैं, सभी अखबार में विभिन्न तरह के ये रसगुल्ले हैं और इनको देखकर के आम अभ्यर्थी बहुत खुश है, वो चाहे बीएड हो या डीएलएड। एक लाख से अधिक शिक्षकों की अक्टूबर में निकलेगी बहाली, नवंबर में परीक्षा और रिजल्ट। आप समझ सकते हैं चचा और इनके चेले ऊंचे अधिकारियों के द्वारा जो फलसफे छोड़े जा रहे हैं, अभ्यर्थी पागल होकर मर जाएंगे पर नौकरी नहीं मिलेगी। कैसे? तुरंत bpsc TRE की परीक्षा, तुरंत STET की परीक्षा, तुरंत ctet की परीक्षा और फिर से STET की परीक्षा और फिर से बीटेट की परीक्षा, फिर bpsc TRE की परीक्षा। चचा नीतीश और इनके चेले उच्च अधिकारियों का ये नारा है कि हम इतनी परीक्षा लेंगे और परीक्षाओं में इतना गलत प्रश्न पूछेंगे कि अभ्यर्थी परीक्षा को लेकर कंफ्यूज हो जाएंगे और अंत में तंग तबाह होकर के सपना ही छोड़ देंगे कि वो कभी शिक्षक बनेंगे। और इन उच्च अधिकारी चेलों ने तो कमाल कर दिया है bpsc TRE में डी और ई ऑप्शन दे करके एक से अधिक और इनमें से कोई नहीं। अजब तमाशा, अजब नौटंकी है। और आप समझते हैं कि आगे आपकी बहाली होगी, bpsc TRE की परीक्षा आप उत्तीर्ण कर जाएंगे। परीक्षा के नौटंकी वाले प्रश्नों में एक प्रश्न ये है कि झारखंड में किस पेड़ की पूजा होती है। अजब नौटंकी है मेरे भाई। अगर तुम सोचते हो कि कक्षा छः से आठ में जो रिक्ति आई है उस पर आपकी बहाली हो जाएगी, तो आपको बता दूं कि चचा नीतीश ने डोमिसाइल शिथिल करके पूरे भारत को न्योता दिया है। आठ से दस लाख आवेदन आएंगे। अब सोचो अगर साठ हज़ार रिक्ति भी आती है तो साठ हज़ार का आधा तो महिलाओं को दे दिया जाएगा और आधे पर आप रेलमपेल करेंगे। और ऐसे में आप समझिए कि आधी महिलाएं तो उत्तीर्ण भी नहीं होंगी नौटंकी वाले प्रश्नों को देखकर, और आगे वो सीटें बैकलॉग में चली जाएगी और आधी सीटों पर आप झाल बजाएंगे। मुश्किल से चार से पाँच हज़ार रिक्ति भरेगी और आगे जिस तरह चौरानवे हज़ार की बहाली में चालीस हज़ार सीट भरने के बाद सरकार ने कह दिया हमें अभ्यर्थी नहीं मिले, फिर से वही नौटंकी। नीतीश चचा और इनके चेले उच्च अधिकारी बस परीक्षा पर परीक्षा लेकर अभ्यर्थियों को बर्बाद कर रहे हैं। बहाली कब होगी राम जाने। वीडियो के अंत में आवश्यक सूचना, आज संध्या में कक्षा नौ दस पेपर एक सामाजिक विज्ञान के कटअप को हम बताएंगे। बीस हजार अभ्यर्थियों से लिए गए आंकड़े और सर्वे के आधार पर आज संध्या में आठ तीस तक हम आपको कटअप से रूबरू कराएंगे। वीडियो के अंत में आपसे निवेदन कि आप वीडियो को लाइक नहीं करते, लाइक ज़रूर करें। धन्यवाद वीडियो देखने के लिए।